नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। मैं आपके साथ ईशा त्यागी और आप देख रहे हैं Hapur Hulchul. आज हम आपको दिखाते हैं ayurveda कड़ी का तीसरा एपिसोड, जिसमें हम आपको बताने वाले हैं खांसी जुकाम के कारण और उसके ayurveda इलाज के बारे में। ये सर्दी खांसी और जुकाम ये सब छोटी बीमारी है जो चेंज होते हुए मौसम में देखने को मिलती है, पर यह कभी-कभी बड़ी भारी पड़ जाती हैं। वैसे तो सर्दी जुकाम को राइनाइटिस भी कहा जाता है। ये समस्या खास तौर पर एलर्जी या वायरल इन्फेक्शन की वजह से होती है और बहुत सारी बीमारियों की जड़ भी यहीं से शुरू होती है। सर्दी जुकाम एक ऐसी स्थिति है जो हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम को प्रभावित करता है, जिसकी वजह से इसके प्रमुख लक्षणों में नाक बहना, छींक आना, सर दर्द, नाक से सफ़ेद पानी आना, नाक और गले में खुजली होना और कभी-कभी बुखार होना शामिल हैं। ये इन्फेक्शन होता है और इसका इलाज भी संभव है। तो अब आपको इसका घरेलू इलाज बताते हैं, जैसे तुलसी। तुलसी की पत्तियां, जड़ और फूलों में औषधीय गुण पाए जाते हैं। तुलसी की कई किस्में मौजूद हैं। सर्दी जुकाम के इलाज के लिए तुलसी की पत्तियों के अर्क या ताज़े रस का शहद के साथ सेवन किया जाता है। सभी उम्र के लोगों के लिए तुलसी का सेवन सुरक्षित है। दूसरा आता है अदरक। अदरक या सोंठ का रस सर्दी जुकाम में राहत दिलाने में असरकारी है। जुकाम के इलाज के लिए अदरक के रस को दूध या गन्ने के रस में मिलाकर ले सकते हैं। कई और चीजें बनाने के लिए भी अदरक के रस का इस्तेमाल किया जा सकता है। और तीसरा और आखिरी है मारीच। सर्दी जुकाम में मारीच सूजन और जमे हुए कफ को कम करती है। इसका इस्तेमाल पाउडर के रूप में शहद या पानी के साथ किया जाता है। जुकाम के लक्षणों को कम करने के लिए मारीच के चूर्ण को गुनगुने पानी के साथ ले सकते हैं। तो ये थी खास तीन उपाय जो आपको बदलते मौसम में सर्दी और जुकाम से राहत दिला सकता है। आज के लिए इतना ही, और ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए देखते रहिए Hapur Hulchul और जुड़े रहिए हमारे साथ। तब तक के लिए नमस्कार।